नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग नलिन विलोचन शर्मा द्वारा लिखित पाठ विष के दांत पढ़ेंगे। यह पाठ बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और आपको इसमें बहुत सारी शिक्षा भी मिलने वाली है। इस पाठ का जो मोरल है, ज्ञान, वह इतना अच्छा है कि आपको बहुत ही खूबसूरत मालूम पड़ेगा। इसको आप अपने जीवन में लागू कर सकते हैं। तो हम लोग इसको पढ़ते हैं। सबसे पहले किसी भी पाठ को पढ़ने के पहले हमें उसके लेखक के विषय में पढ़ना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग नलिन विलोचन शर्मा के विषय में पढ़ेंगे। नलिन विलोचन शर्मा का जन्म 18 फरवरी 1916 ईस्वी में पटना के बदर घाट में हुआ। वे जन्मना भोजपुरी भाषी थे। जन्मना भोजपुरी भाषी का मतलब है जन्म से ही भोजपुरी बोलते थे, मतलब उनकी मातृभाषा भोजपुरी थी। वे दर्शन और संस्कृत के प्रख्यात विद्वान महामहोपाध्याय पंडित रामावतार शर्मा के ज्येष्ठ पुत्र थे। उनके पिताजी पंडित रामावतार शर्मा बहुत बड़े विद्वान थे। माता का नाम रत्नावती शर्मा था। उनके व्यक्तित्व निर्माण में, उनका जो व्यक्तित्व बना उसके निर्माण में पिता के पांडित्य के साथ उनकी प्रगतिशील दृष्टि की भी बड़ी भूमिका थी। मतलब क्या था कि पिता के संपर्क में आने से उनमें पांडित्य तो आया ही, ज्ञान आया, उसके साथ साथ उनका ज्ञान जड़ नहीं था, उसमें प्रगतिशीलता थी। मतलब ज्ञान बदलने की चीज़ है, समय के हिसाब से ज्ञान बढ़ता है, ज्ञान गतिमान होता है, कोई भी ज्ञान स्थिर नहीं होता है। वह समय और देश के हिसाब, देश के परिप्रेक्ष्य में, देश और समय के हिसाब से बदलता रहता है। ये बातें यहाँ पर हैं। उनकी स्कूल की पढ़ाई पटना कॉलेजिएट स्कूल में हुई और पटना विश्वविद्यालय से उन्होंने संस्कृत और हिंदी में एमए किया। एमए की डिग्री उन्होंने ली संस्कृत और हिंदी में। हमें किसी भी लेखक को पढ़ने के लिए उसके, उस लेखक के विषय में जो महत्वपूर्ण बातें हैं उन्हें निश्चित रूप से याद करना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको ध्यान नहीं देते, वे समझते हैं कि बस पाठ मुख्य है, तो ऐसा नहीं है। एग्जामिनेशन में, परीक्षा में भी आपको एक आध प्रश्न लेखक के विषय में होते ही हैं। तो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, परीक्षा के दृष्टिकोण से भी लेखक के विषय में पढ़ना ज़रूरी है। और जब तक आप महान व्यक्तित्वों को गंभीरता से नहीं समझेंगे, तब तक पढ़ाई क्या का जो पूर्ण उद्देश्य है वह आप प्राप्त नहीं करेंगे। तो पढ़ाई में घबराना नहीं चाहिए, आराम से पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि एक भी काम अगर आप ठीक से करेंगे तो दूसरा काम उसके बाद आसान हो जाता है। अगर एक चैप्टर, कोई एक पाठ आप अच्छी तरह से पढ़ जाते हैं तो उसके बाद का जो पाठ है वह स्वाभाविक रूप से आसान मालूम पड़ता है। अगर पहले वाले पाठ में कोई बात, किसी शब्द का अर्थ समझना छूट गया रहता है, तो बाद का जो पाठ हम पढ़ते हैं ना, तो अब पहले वाले पाठ का वह बाकी हिस्सा उसमें समस्या पैदा करता है। तो इसलिए एक तरफ से हम सभी बातों को ध्यान देते हुए चलेंगे, ठीक है। वे हर प्रसाद दास जैन कॉलेज आरा, रांची विश्वविद्यालय और अंत में पटना विश्वविद्यालय में प्राध्यापक रहे। सन उन्नीस सौ उनसठ में वे पटना विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष हुए और मृत्यु पर्यंत, मृत्यु तक, माने इसी पद पर थे तो उनकी मृत्यु हो गई। 12 सितंबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी इस पद पर बने रहे। हिंदी कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक। अब ये हम लोग समझेंगे कि प्रपद्यवाद क्या है। तो पद्य का मतलब होता है रचना, कविता, कविता और एक मतलब रचना। तो प्रपद्यवाद, प्रपद्यवाद का मतलब है जो वचन और प्रवचन। तो ये पद्य और प्रपद्य, तो प्रपद्य का मतलब है कि लेखन जो हो, रचना जो हो, वह समाजोपयोगी हो। अर्थात समाज में जो बुराइयां हैं, जो समस्याएं हैं, जिनके चलते मनुष्य का जीवन दुखी रहता है, या व्यक्ति को विकास करने में जो बातें बाधा बन के आती हैं, उनको हाईलाइट करना, उन पर फोकस करना, ये प्रपद्यवादी लोगों का एम है, उद्देश्य है। तो प्रपद्यवाद के प्रवर्तक उनको माने जाते, उनको माना जाता है नलिन विलोचन शर्मा जी को। वे पद्य लिखते हैं, वे कहानियाँ लिखते हैं, वे रचनाएं करते हैं, लेकिन उनकी रचनाएं जो हैं वो समाज को समर्पित हैं। मतलब समाज की जो बुराइयां हैं उन पर वो कुठाराघात करते हैं। और नई शैली के आलोचक नलिन जी की रचनाएं नई शैली के वे आलोचक रहे, इस प्रकार से हैं।
कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक थे, इसको स्टार्ट किए, आरंभ किए। नई शैली की आलोचक नलिन जी की रचनाएं इस प्रकार से हैं। दृष्टिकोण, साहित्य का इतिहास, दर्शन, मानदंड, हिंदी उपन्यास विशेषतः प्रेमचंद, साहित्य तत्व और आलोचना, आलोचनात्मक ग्रंथ, विष के दांत और सत्रह असंग्रहित पूर्व छोटी कहानियाँ, कहानी संग्रह केसरी कुमार तथा नरेश के साथ काव्य संग्रह, नकेन के प्रपद्य, ये नकेन दो, सदल मिश्र ग्रंथावली, अयोध्या प्रसाद खत्री स्मारक ग्रंथ, संत परंपरा और साहित्य आदि संपादित ग्रंथ हैं। नकेन का मतलब होता है, ये नलिन विलोचन शर्मा के संबंध में इस बात को हमें समझना चाहिए कि नकेन का मतलब कोई नहीं, अर्थात वे मानते हैं कि व्यक्ति के जीवन में ऐसा कोई सत्य नहीं होता है जो फाइनल हो, अंतिम रूप से सत्य कुछ नहीं होता है, सभी सत्य समय के हिसाब से परिवर्तनीय हैं और व्यक्ति को अपनी गतिशीलता में यकीन करना चाहिए। जीवित मनुष्य या जीवित विचारधारा या जीवित सत्य वह परिवर्तनीय होता है, गतिशीलता उसकी प्रमुख खूबी है। तो नकेन के प्रबद्ध का मतलब है, जो विलोचन शर्मा जी लिखते हैं इस पर कि नकेन है मतलब कोई नहीं है ऐसा इस दुनिया में जो स्थिर हो। तो बचता क्या है? नकेन का मतलब क्या निगेटिविटी है, नकारात्मकता है? नहीं, यह बहुत ऊंचे दर्जे की सकारात्मकता है। इस अर्थ में कि जब हम ये मानते हैं कि हर चीज़ बदलने वाली है, परिवर्तनशील है, तो न परिवर्तनशील क्या है, अपरिवर्तनशील क्या है? तो अपरिवर्तनशील है हमारी जिजीविषा, इंसान के अंदर जो जीव के अंदर जीने की शक्ति, कुछ करने की इच्छा, हमारी जो प्रतिभा है हमारे अंदर, उसे अभिव्यक्ति का अवसर मिले और इस अवसर के रास्ते में जो भी व्यवस्थाएं या तथ्य बाधा बनकर आवें, उनको अस्वीकार करना चाहिए। जब तक आप असंभव को अस्वीकार नहीं करेंगे तब तक आप संभव को प्राप्त नहीं करेंगे। तो असंभव शब्द को अस्वीकार करना है और संभव को स्वीकार करना है, चाहे वह सामाजिक बुराई हो, वर्ग संघर्ष हो, ऊंच नीच का भेद हो, यह सब कुछ परिवर्तनीय है, बशर्ते कि कोई इंसान ऐसा हो जो इनको बदलने का प्रयास करे। ठीक है।
आलोचकों के अनुसार प्रयोगवाद का वास्तविक प्रारंभ नलिन विलोचन शर्मा की कविताओं में हुआ और उनकी कहानियों में मनोवैज्ञानिकता के तत्व समग्रता से उभर कर आए। आलोचना में वे आधुनिक शैली के समर्थक थे। वे कथ्य, शिल्प, भाषा आदि सभी स्तरों पर नवीनता के आग्रही लेखक थे। उनमें प्रायः परंपरागत दृष्टि एवं शैली का निषेध तथा आधुनिक दृष्टि का समर्थन है। वे हमेशा बढ़ने की बात करते हैं, वे हमेशा चलने की बात करते हैं। उनका साहित्य तो हमें प्रेरित करता है कुछ करने के लिए, जो नहीं है उसे प्राप्त करने के लिए। आलोचना की उनकी भाषा गठी हुई और संकेतात्मक है। वो सिंबॉलिक तौर पर आलोचना को आगे बढ़ाते हैं। उन्होंने अनेक पुराने शब्दों को नया जीवन दिया जो आधुनिक साहित्य में पुनः प्रतिष्ठित हुए। ठीक है, यह कहानी विष के दांत तथा अन्य कहानियां नामक कहानी संग्रह से ली गई है। यह जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं यह विष के दांत तथा अन्य कहानियां एक संग्रह है उनका, उनमें से लिया गया है। अगर परीक्षा में प्रश्न आवे कि विष के दांत कहानी किस किताब से ली गई है तो उसका आंसर होगा विष के दांत अन्य तथा अन्य कहानियाँ। यह कहानी मध्यम वर्ग मध्य वर्ग के अनेक अंतर्विरोधों को उजागर करती है। मध्य वर्ग में अंतर्विरोध होते हैं, वैसे तो सभी वर्गों में अंतर्विरोध होते हैं, लेकिन ये कहानी मध्य वर्ग के अंतर्विरोधों को उजागर करती है। अंतर्विरोध है मतलब हमारे हमारे जीवन में बहुत कुछ ऐसा होता है जो हम कहते हैं कुछ और करते हैं कुछ। तो एक हम ही नहीं, एक आप ही नहीं, मैं ही नहीं, हम सभी एक, एक प्रकार के झूठ के शिकार होते हैं। एक तिलिस्म सा बना होता है हमारे वातावरण में कि हम चाहकर भी सच नहीं बोल पाते, हम झूठ को स्वीकार कर लेते हैं अपने जीवन शैली के रूप में। तो ये इसमें है कि कैसा झूठ, कैसी विडंबना मनुष्य के जीवन को घेरे हुए है, ये इसमें हम लोग देखेंगे। कहानी का जैसा ठोस सामाजिक संदर्भ है वैसा ही स्पष्ट मनोवैज्ञानिक आशय भी। कहानी का संदर्भ भी बहुत ठोस है, मनोवैज्ञानिक इसका आशय भी है, मनोवैज्ञानिक अर्थ है। आर्थिक कारणों से मध्य वर्ग के भीतर ही एक और सेन साहब जैसों की एक श्रेणी उभरती है। इस कहानी के एक मुख्य पात्र हैं सेन साहब। सेन साहब पैसे वाले आदमी हैं, उनका समाज में रोब है, तो रोब धाक वाले लोग हैं, समाज में ऐसे लोग होते ही हैं। तो ऐसे लोग जो बोलते हैं उसकी कटाई करने वाले, उसको काटने वाले लोग नहीं मिलते।
और दूसरा जो निम्न तबके का आदमी है, जो आर्थिक स्थिति से कमज़ोर है, जिसको बड़ा पद नहीं मिला है, उसको समाज में उस रूप में प्रतिष्ठा नहीं मिलती। तो जो अपनी महत्वाकांक्षा और सफ़ेद पोशी के भीतर महत्वाकांक्षा है, ऐसे मध्यवर्गीय लोग भी ऊंचा उठना चाहते हैं, बड़ा बनना चाहते हैं। सफ़ेद पोशी हैं, ये सफ़ेद पोश लोग होते हैं, ऊपर से देखने में बड़े स्वच्छ और उच्च स्तर के मालूम पड़ते हैं और उनके भीतर भी परिवारों में लिंग भेद जैसे कुसंस्कार छिपाए हुए हैं। लिंग भेद होता है, लड़का लड़की में अंतर होता है, बेटा को ज़्यादा मानना, बेटी को कम मानना, ये कुसंस्कार उन परिवारों में भी होते हैं जहाँ पैसों की कोई कमी नहीं है। तो दूसरी ओर गिरधर जैसे नौकरी पेशा निम्न मध्यवर्गीय व्यक्ति की श्रेणी है, जो अनेक तरह की थोपी गई बंदिशों के बीच भी अपने अस्तित्व को बहादुरी एवं साहस के साथ बचाए रखने के लिए संघर्षरत है। और दूसरा है वो तबका जो नौकरी करता है, आमदनी बहुत नहीं है, वह समाज की जो बंदिशें हैं उस पर वो लागू होती हैं और तब भी वो बहादुरी और साहस के साथ अपने स्वाभिमान को बचाए रखने के लिए संघर्ष करता है। ये दो धाराएं हैं, एक वह अमीर, वह ताकतवर वर्ग, वह भी कुसंस्कारों से ग्रसित, और एक वह जो उससे निचले स्तर का, जिसको दूसरों की बात माननी होती है, फिर भी वह भी संघर्षरत है अपने स्वाभिमान को बचाने के लिए। यह कहानी सामाजिक भेदभाव, लिंग भेद, आक्रामक स्वार्थ की छाया में पलते हुए प्यार दुलार, ज़्यादा प्यार दुलार करने से बच्चे बिगड़ते हैं, लड़का लड़की एक समान भेद नहीं होना चाहिए, ऊंच नीच नहीं होना चाहिए समाज में, के कुपरिणामों को उभारती हुई सामाजिक समानता, सामाजिक समानता, समाज में समानता होनी चाहिए, सभी वर्गों में सभी मनुष्यों के बीच में भाईचारा हो, बराबरी हो, एवं मानवाधिकार, किसी भी मनुष्य को दबाना नहीं चाहिए, सबको जीने का अधिकार है, ये मानवाधिकार है कि महत्वपूर्ण बानगी पेश करती है। इस कहानी में हम लोग पढ़ेंगे ऊंच नीच के का भेद है, जिसको लेखक ने फोकस किया है और लेखक की पुकार है कि समाज में समानता हो और उसकी आवाज़ मानवाधिकार के पक्ष में है। जाहिर है कि कोई निचले तबके का व्यक्ति किसी अमीर वर्ग के व्यक्ति को इसमें नीचा दिखाने का प्रयास करेगा, निचले तबके का व्यक्ति किसी ऊंचे तबके के व्यक्ति से बराबरी की भाषा बोलेगा। ये कहानी में हम लोग यह पाएंगे। तो विष के दांत हम लोग पाठ पढ़ेंगे तब इस पर बात करेंगे। तो मेरे दोस्तों, आपको ये कहानी मैं अब पढ़ाऊँगा।
मुझे लगता है कि इस कहानी में हमें सिर्फ विष के दांत को ही सबसे पहले समझना चाहिए। विष के दांत, सांप के अंदर विष के दांत होते हैं, विष की थैली होती है, उस थैली के निकट जो दांत होते हैं उसे बोलते हैं विष के दांत। उन दांतों की सहायता से वो विष किसी व्यक्ति के शरीर में डाल देता है तो व्यक्ति मर जाता है। तो विष के दांत कहाँ कहाँ हैं? क्या सिर्फ सांप या विषैले जीवों में भी होते हैं या आदमियों में भी होते हैं, मनुष्यों में भी होते हैं? तो विष के दांत यहाँ पर लेखक ने मनुष्य के भीतर भीतर खोजा है। जैसे कि कहानी हम लोग पढ़ेंगे तो पाएंगे कि सेन साहब और इनका जो किरानी है, नौकर कहिए, इनसे छोटा स्टाफ, तो वो गिरधर, गिरधर का लड़का मदन और इनका लड़का सेन साहब का लड़का खोखा, ये दोनों में झगड़ा हो जाता है। झगड़ा होने में मुक्का मुक्की होती है और गिरधर का लड़का मदन जीतता है। उसने खोखा के दांतों को कुछ दांत तोड़ दिए मार के, तो वो जो दांत टूटे, लेखक ने उन्हीं दांतों के विषय में कहा है विष के दांत, क्योंकि किसी निचले तबके के व्यक्ति ने, समाज में आर्थिक रूप से पिछड़े हुए तबके के व्यक्ति ने किसी सुखी संपन्न संपन्न व्यक्ति, संपन्न परिवार के व्यक्ति के दांत तोड़ दिए, जो ऊंच नीच की भाषा बोलता था, जो मानव मानव के बीच में भेद करता था, जो अपनी गलतियों को छुपाता था और दूसरों की खूबियों को भी गलती साबित करता था, तो वो दांत क्या थे? वो विष के दांत थे। यही इस कहानी में हम लोग पाएंगे। तो मुझे लगता है कि इस वीडियो को बहुत लंबा करने से अच्छा है कि अब इस वीडियो का सेकेंड पार्ट हम लोग बनाएं और इस वीडियो को यहीं पर छोड़ते हैं। तो बहुत जल्दी मैं सेकंड पार्ट भी आपके सामने अपलोड कर दूंगा। तब तक आज का ये पाठ ये लेखक के विषय में रहा, लेखक के ऊपर केंद्रित रहा और टाइटल का मतलब भी हम लोग समझे, जो पाठ का शीर्षक है विष के दांत। तो मुझे लगता है कि आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे मेरा चैनल, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। धन्यवाद।